जय श्री राम जी। हेलो फ्रेंड्स, मैं टैरो कार्ड रीडर astrologer हूँ और आज आप लोगों का फिर से इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और अब हम बात करने वाले हैं 2024 जनवरी Sagittarius that is धनु राशि आप लोगों का कैसे जाने वाला है। तो जिन लोगों का भी सन मून साइन धनु राशि में है, ये वीडियो उन लोगों के लिए है। सैजिटेरियस, ये वीडियो आप लोगों के लिए है। तो सबसे पहले मेरी तरफ से आप सभी को नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका ईयर मंगलमय हो, आपका 2024 बढ़िया सा जाए। सो इस पॉजिटिव शुरुआत के साथ, इस पॉजिटिव एफर्मेशन के साथ इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ आपकी लव लाइफ के बारे में, आपके करियर के बारे में, आपका ओवरऑल जनवरी का ये मंथ कैसा जाएगा, और हम बात करेंगे एंजल्स की क्या गाइडेंस है, क्या आपकी लाइफ में चीज़ों के लिए आपको शिव शक्ति का मैसेज है या आपका फ्यूचर क्या है। सो, बहुत सारी चीज़ें इसमें हम कवर करने वाले हैं। सो let's see धनु राशि आप लोगों के लिए कैसा जाएगा 2024 जनवरी। तो सबसे पहले टारो से देख लेते हैं। ऑलराइट, चीज़ें जो है आप फिलहाल तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है ना। ऑलराइट, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपकी चीज़ों में आप फ्लो के साथ बढ़ते हुए नजर आएंगे। जिन चीज़ों में अभी तक आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा था, उन चीज़ों को आप पीछे छोड़ते हुए एक नए सिरे से चीज़ों की शुरुआत करते हुए मुझे यहाँ नज़र आ रहे हैं। ऐसा दिखाई देता है कि जो भी चीज़ें आप करने की कोशिश करेंगे उसमें एक न्यूलीनेस रहेगी, एक नयापन रहेगा उनमें, और हो सकता है जो अभी तक आपको फ्रूटफुल रिजल्ट्स नहीं मिल रहे थे उन चीज़ों को आप एक नए तरीके से सोचकर आगे बढ़ें। यहाँ पर चांसेस हैं कि आपको फ्लो के साथ बढ़ना चाहिए आगे, बहुत ज़्यादा चीज़ों पर ओवर थिंक नहीं करना है, चीज़ें आपकी तरफ खुद से आगे बढ़ते हुए आएंगी। बिल्कुल चांसेस हैं कि आप जैसा चाहते हैं वैसे चीज़ें आपकी तरफ आगे बढ़ेंगी। आपके जीवन में कोई ना कोई पर्सन मुझे यहाँ पर आते हुए नज़र आ रहे हैं, एक अच्छा प्रपोजल मुझे नज़र आ रहा है। बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आपके जीवन में किसी पर्सन की एंट्री हो सकती है। आपको किसी की गाइडेंस की ज़रूरत है, प्रॉपरली यहाँ गाइडेंस का कार्ड आया है। आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, चीज़ों में प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन अगर आप इसमें गाइडेंस के साथ आगे बढ़ते हैं तो ये आपके लिए कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छे मौके और अपॉर्चुनिटीज़ को आपको दिखाएगा। अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, गाइडेंस जैसे ही आपको मिलेगी उसके बाद अवेयरनेस का कार्ड क्लियर इंडिकेशन देता है कि जैसे ही आप अपने जीवन में एक पॉजिटिव गाइडेंस के साथ आगे बढ़ेंगे वैसे ही आपके जीवन में वो अवेयरनेस जो है वो बढ़ेगी। अभी तक जिन भी चीज़ों को लेकर आप परेशान हो रहे थे, धीरे-धीरे वो आपकी अपने पूरे सामंजस्य के साथ ट्रैक पर आनी शुरू होंगी, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़नी शुरू होंगी। आपको दिखेगा जो अभी तक गाड़ी आपकी पटरी से हट रही थी वो अब आपको जो है एक लय में चलते हुए नजर आएगी। अभी तक जिन भी चीज़ों से आप परेशान हो रहे थे वो धीरे-धीरे आपको एक स्टेगनेंसी की बजाय पॉजिटिविटी पे बढ़ते हुए और आगे चलते हुए नजर आएंगी। इतना ही नहीं, यहाँ मुझे ऐसा भी दिखाई देता है कि आप जिन भी चीज़ों से अभी तक अवेयर नहीं थे, जिन भी चीज़ों को लेकर अभी आप परेशान हैं और आप डिसीजन नहीं ले पा रहे, एग्जाम्पल के तौर पर आपकी लव लाइफ में आप डिसीजन नहीं ले पा रहे, या आपके पार्टनर आपको लेकर डिसीजन नहीं ले रहे, या आपकी करियर में आप कोई अच्छा पॉजिटिव ठोस डिसीजन लेकर आगे नहीं बढ़ पा रहे, तो वो सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए नजर आएंगी। आपको दिखेगा कि अब मैंने गाइडेंस लेकर आगे करने की कोशिश की है तो अब मेरे काम बन रहे हैं। और देख लेते हैं आपके लिए जनवरी के इस मंथ में क्या होने वाला है। यस, आपके ओके, यहाँ मुझे बहुत सारी डिसअपॉइंटमेंट भी नज़र आती है। ऐसा दिखाई देता है कि आपकी लव लाइफ में अगर आप कोई फीमेल हैं तो डेफिनेटली आपके पार्टनर ने आपके लिए स्टैंड नहीं लिया। आप में से किसी का डिवोर्स केस हो सकता है, आपका कोई कोर्ट केस चल रहा हो ऐसा भी हो सकता है, आपकी आर्थिक स्थिति को लेकर कोई कोर्ट केस हो सकता है। यहाँ पर मुझे लव रिलेशनशिप में भी चीज़ें काफ़ी ख़राब हुई भी नज़र आ रही हैं। इतना ही नहीं, ऐसा दिखाई देता है आप समाज में काफ़ी हाईली ऑनर पर्सन हैं, आप प्रोफेशनली कोई लॉयर हो सकते हैं, आप प्रोफेशनली कहीं ना कहीं अपनी चीज़ों में आगे बढ़ चढ़ कर काम करने की कोशिश कर रहे हैं, बट डिसअपॉइंटमेंट्स आपको बहुत ज़्यादा मिल रही हैं। ये डिसअपॉइंटमेंट्स मिलने की वजह से ही आपको समझ नहीं आ रहा कि मुझे क्या करना चाहिए। अगर आप इस तरह की किसी समस्या से जूझ रहे हैं या परेशान हो रहे हैं तो उसके लिए आपको वन टू वन कनेक्ट करना चाहिए, गाइडेंस लेकर आगे बढ़ना चाहिए। ये गाइडेंस आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव और फ्रूटफुल साबित हो सकती है। आप में से कुछ लोग मुझे विदेश जाने के इच्छा जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि आपके दिमाग में चल रहा है कि जनवरी में, इस साल की शुरुआत में ही आपका मन है कि मैं विदेश जाऊं, तो निसंदेह आप आने वाले टाइम में विदेश जा सकते हैं। हो सकता है आने वाले टाइम में तीन महीने में या छः महीने में आपका विदेश जाने जैसा कुछ हो सकता है। आप में से कुछ लोग हैं, किसी के लिए चैनलाइज मैसेज हो सकता है जो कोर्ट कचहरी से अपनी सारी प्रॉब्लम्स का अंत करने के बाद आउट ऑफ इंडिया जाना चाहते हैं। यहाँ बहुत ज़्यादा चांसेस ऐसे भी हैं कि आप कोई सिंगल मदर हो सकते हैं, आप कोई डिवोर्सी महिला हो सकती हैं जो मेरा ये वीडियो देख रही हैं। चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि आपकी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आप एक्सपेक्ट कर रही हैं कि बस अब ये चेंजेस हो जाएं, लेकिन वो चेंजेस हो नहीं रहे हैं। इस कारण से आपको सही गाइडेंस और अवेयरनेस के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और देख लेते हैं शिव शक्ति आपके लिए क्या कहना चाहते हैं। शिव शक्ति का मैसेज में ही अर्धनारीश्वर है। नो डाउट आप अपने लव रिलेशनशिप, मैरिज और शादी या बहुत सारे लव कनेक्शन को लेकर परेशान हैं। आपके रिलेशनशिप में, आपकी चीज़ों में हैप्पीनेस और हारमोनी रहेगी, अपार्ट फ्रॉम वो लोग जिनका कहीं ना कहीं कोर्ट केस जैसा चल रहा है। जनरल रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, तो जब भी आपके सामने आएगी इसमें यूनिवर्स का कोई ना कोई मैसेज है। तो यहाँ अर्धनारीश्वर का कार्ड क्लियर इंडिकेशन देता है आपको हैप्पीनेस रहेगी, हारमोनी रहेगी आपके और आपके पार्टनर की तरफ से। रिलेशनशिप में एक मेटरलिस्टिक तरीके से आगे बढ़ने की अप्रोच रहेगी। इस रिलेशनशिप को मेटरलाइज करते हुए आप मुझे भविष्य में नजर आ रहे हैं। ऐसा दिखाई देता है कि आप बार बार सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर और आपका कहीं ना कहीं कुल कोलैबोरेशन ठीक हो जाए, चीज़ें बन जाए। जिन लोगों का कोर्ट केस है कहीं ना कहीं वो अभी उसमें उलझे हुए ही मुझे नजर आ रहे हैं। अगर वो सही गाइडेंस लेके आगे बढ़ते हैं तो हो सकता है कि उनके जीवन में कोर्ट केस को लेकर भी कोई नई पॉजिटिव चेंज हो जाए। अब देख लेते हैं कि आपके लिए लव मैसेजेस और लव एंजल्स के क्या मैसेजेस हैं। ओके, यहाँ थ्री मैसेजेस थे जब मैं कार्ड शफल कर रही थी।
पहला मैसेज है कि आप बहुत ज़्यादा प्यार, लव, रिलेशनशिप डिज़र्व करते हैं। तो एंजल्स कह रहे हैं कि इस पॉजिटिव एफर्मेशन के साथ आगे बढ़िए कि मैं प्यार को डिज़र्व करती हूँ या करता हूँ। अपने जीवन में इस बात को सोचिए कि नहीं, मैं प्यार करती हूँ या मुझे प्यार किया जा रहा है, तो ये एक पॉजिटिव ऊर्जा है जो मेरे चारों तरफ है। इतना ही नहीं, आपको जो भी आपके इर्द गिर्द इश्यूज़ हैं, देखिए यहाँ पर भी इश्यूज़ का कार्ड है, ये कार्ड भी क्लियरली इश्यूज़ के बारे में ही बता रहा है। तो अगर आप किसी भी तरह के कोर्ट कचहरी, फैमिली के इश्यूज़, प्रॉपर्टी से जुड़े इश्यूज़ को लेकर बहुत परेशान हैं, रिस्पेक्ट को लेकर परेशान है, अगर किसी का कोई चेक बाउंस जैसा कोई केस है जहां पर रिस्पेक्ट की बात है, बैंक में कहीं रिस्पेक्ट की बात है या किसी ऐसी जगह रिस्पेक्ट की बात है जहां पर आपके आपके काम पर प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं बता दूं कि ये सारे इश्यूज़ और फैमिली इश्यूज़ को कंट्रोल करने का ये समय हो सकता है। इस टाइम पर अगर आप कोशिश करेंगे तो कोई ना कोई पॉजिटिव रिजल्ट आपको ज़रूर मिल सकता है। फॉरगिविंग एंड लर्निंग, यहाँ ये कार्ड क्लियर इंडिकेशन देता है कि अगर आप चीज़ों को फॉरगिव कर देंगे और चीज़ों को फॉरगिव करके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो निसंदेह आपके लिए एक लर्निंग प्रोसीजर बनेगा, एक गाइडेंस का प्रोसीजर बनेगा। आपको आपके अपनों को माफ़ करके आगे बढ़ना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपको ही इस एनर्जी का बाउंस बैक देखना पड़ेगा। आपको ही इस एनर्जी से प्रॉब्लम होगी कि मेरे अपनों ने मेरे साथ ऐसा किया या मेरे चारों तरफ के लोग ऐसे ख़राब हैं। तो उस एनर्जीज़ पर आपने बहुत ज़्यादा दिमाग, बहुत ज़्यादा इंट्यूशन, इंटेंशन नहीं लगाना है। आपने उन चीज़ों को समझना है कि कहाँ आपके लिए क्या प्रॉब्लम आ रही है, कहाँ आपको चीज़ों को कैसे ठीक करना है, कैसे उन चीज़ों को ठीक करके आप बैलेंस कर सकते हैं। अगर आपकी चीज़ें ठीक होकर बैलेंस होती हैं तो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में बहुत अच्छे चेंजेस आएंगे और ये चेंजेस आपको जीवन में आगे बढ़ने वाले टाइप के चेंजेस में पॉजिटिव अप्रोच देंगे। Don't hate, meditate. Meditation करना बहुत अच्छा है। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में ये पॉजिटिविटी बनी रहे तो थोड़ा सा मेडिटेशन कीजिए। ओम चैंटिंग आप कर सकते हैं, सेवन चक्रास की मेडिटेशन कर सकते हैं। I suggest Om simple Om chanting कीजिए, पॉजिटिव एफर्मेशन दीजिए, आपकी चीज़ें ठीक होती हुई आपको नजर आएंगी। भाग्य भविष्य में आपका साथ देता हुआ नजर आ रहा है। जनवरी के मंथ में आपका भाग्य आपका साथ देता मुझे नजर आ रहा है। नई अपॉर्चुनिटीज़ आने वाले टाइम में आपके लिए ज़रूर दस्तक दे रही हैं। आपके ऊपर है कि आप उन्हें कैसे समझते हैं, सही गाइडेंस लेके आगे बढ़ते हैं। वैसे यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आने वाले तीन महीने तीन वीक के बाद बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आपके जीवन में कोई ना कोई नई अपॉर्चुनिटीज़ आपके लव, करियर, रिलेशनशिप के साथ साथ आपकी प्रोफेशनल लाइफ में जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको देखने को ज़रूर मिल सकती है। So all I can say is thank you so much guys for watching this video. आप मुझे वन टू वन कनेक्ट कर सकते हैं, आप मुझे one to one description box में नंबर दिया गया है, उसके अकॉर्डिंगली कनेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप कीजिए, कॉल कीजिए। Thank you so much guys. जय श्री राम जी।